मोगा पुलिस ने ए.टी.एम को तोड़कर लूट की कोशिश करने वाले तीन लोगों को काबू करने में सफलता हासिल की है। इस संबंध में जानकारी देते हुए पुलिस जांच अधिकारी ने बताया कि कुछ दिन पहले पंजाब एंड सिंध बैंक के मैनेजर की ओर से रिपोर्ट दर्ज करवाई गई थी कि तीन लोग जो कि इटियोस कार में सवार होकर आए और उनके बैंक के ए.टी.एम को तोड़कर पैसे चोरी करने की कोशिश की, जिसकी रिपोर्ट थाना अजीतवाल में दर्ज करवाई गई थी। इसी मामले को लेकर एसएसपी मोगा जे एलन चेलियन की ओर से अलग अलग टीमें बनाकर मामले की जांच की गई और सीसीटीवी कैमरों की मदद से तीन आरोपियों को काबू कर लिया गया, जिनके पास से वारदात में इस्तेमाल की गई गाड़ी, एक ऑक्सीजन सिलेंडर, एक एलपीजी गैस सिलेंडर, गैस pipe, लोहे की कुंडी और एक बोतल वाली स्प्रे की बरामद की गई। फिलहाल पुलिस ने सभी आरोपियों पर मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। मोगा से हलचल के लिए निशी मनचंदा की रिपोर्ट।